पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है प्यारे दोस्त। हम बात कर रहे थे राजस्थान के इतिहास की। राजस्थान के इतिहास के अंतर्गत हम पढ़ रहे थे, क्या पढ़ रहे थे प्यारे दोस्तों? हम पढ़ रहे थे राजस्थान के इतिहास में मेवाड़ का इतिहास पढ़ रहे थे। कल हमने मेवाड़ के इतिहास के बारे में हमने प्रारंभ किया था, यानी कि पिछली क्लास में हमने क्या क्या पढ़ा उसका थोड़ा सा रिवाइज करेंगे और उसके बाद हम आगे की ओर बढ़ेंगे। ठीक है प्यारे साथियों, चलिए तो देखिए क्या क्या पढ़ा हमने। यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं कल वाली क्लास को, और कल वाली क्लास में सबसे पहले हमने जो जो जानकारी पढ़ी है उसको हम एक मिनट में रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले हमने देखा था कि यहाँ पर कौन सा वंश है। यहाँ पर सबसे पहले तो हमने बात की है कि राजस्थान का इतिहास, राजस्थान में क्या था, mewad riyasat. mewad riyasat की हम बात करें तो यहाँ पर कौन सा वंश है, गुहिल वंश था। अब गुहिल वंश था, इसका राजपाट कहाँ कहाँ चलता था, अर्थात राजसमंद, भीलवाड़ा और चित्तौड़गढ़, उदयपुर और कौन सा प्रतापगढ़ को मिलाकर ये मेवाड़ कहलाता था। क्या कहलाता था भाई? मेवाड़ कहलाता था। अब बात करते हैं ये वाला क्षेत्र, ये डूंगरपुर और बांसवाड़ा इसमें शामिल नहीं था क्योंकि ये किसमें शामिल हो जाता है, उधर वागड़ प्रदेश में। इसके साथ ही बात करें नेक्स्ट, अब बात करें गुहिल वंश की स्थापना किस प्रकार से मेवाड़ रियासत में गुहिल वंश का, या सबसे पहले तो मेवाड़ वंश में क्या देखा था हमने, प्राचीन नाम इसके मेदपाट या प्रागवाट कहा जाता है। यहाँ पर प्राचीन समय में कौन सा सीवी जनपद हुआ करता था जिसकी राजधानी मध्यमिका या नगरी, क्या नगरी, वर्तमान में इसका नाम क्या है प्यारे दोस्तों, नगरी। और ये कहाँ पर पड़ती है, चित्तौड़गढ़ में। कहाँ पर पड़ती है भाई, चित्तौड़गढ़ में। अबुल फजल ने गुहिलों की उत्पत्ति के बारे में पढ़ा हमने, क्या, गुहिल वंश की उत्पत्ति किसके बारे में पढ़ा था यहाँ पर, गुहिल गुहिल वंश की उत्पत्ति, गुहिल वंश की उत्पत्ति के बारे में पढ़ा था। क्या पढ़ा था भाई, गुहिल वंश की उत्पत्ति किस प्रकार हुई। तो यहाँ पर देखिए हमने बात की कि अबुल फजल ने गुहिल वंश की उत्पत्ति नौसिखा आदिल के वंशज जो ईरान का रहने वाला था इससे मानी जाती है, और कहा जाता है कि बाद में कहा जाता है कि इसकी संतान मानी गई थी, किसकी, नौसिखा आदिल के वंशज माने गए। अबुल फजल कहता है कि गुहिल वंश को नौसिखा आदिल के वंशज माना जाता है। इसके पश्चात हमने क्या देखा प्यारे साथियों, कर्नल टोड मानता है और नैणसी मानता है कि गुहिल को, ये गुहिल वंश की चौबीस शाखाएं बताते हैं, अलग अलग स्थानों पर हुई है। डॉक्टर भंडारकर आयर शिलालेख के अनुसार इन्हें ब्राह्मण बताता है। कर्नल टोड वास्तव में जो सबसे बड़ा या सबसे ज्यादा प्रचलित मत माना जाता है, ये वल्लभी, कौन, वल्लभी का राजा हुआ था शिलादित्य। शिलादित्य की पत्नी हुआ करती थी पुष्पावती, उसकी संतान का, उसकी संतान कौन थी भाई, ये शिलादित्य, ठीक है। यहाँ शिलादित्य, शिलादित्य की संतान हुआ था कौन, ये गुहादित्य या गुहिलादित्य, गुहादित्य या गुहिलादित्य भी इसका नाम मिलता है। और इस गुहिलादित्य या गुहादित्य के द्वारा गुहिल वंश की स्थापना पाँच सौ छियासठ ईस्वी में कर दी जाती है। यहाँ तक की जानकारी हमने ले ली थी।
इसके पश्चात गुहे गुहादित्य के बारे में हमने पढ़ा था। गुहिल वंश की गुहिल वंश की स्थापना की थी इसने। मेवाड़ में क्या थी? मेवाड़ के गुहिल वंश की स्थापना की थी। गुहिल वंश की स्थापना लगभग पाँच सौ छियासठ ईस्वी में की थी। कब की थी वही? लगभग पाँच सौ छियासठ ईस्वी में गुहिल वंश की स्थापना की थी। पुत्र कहा जाता है किसका पुत्र था? ये राजा शिलादित्य का। इसके पिता कौन थे? शिलादित्य थे। इसकी माता कौन थी? इसकी पुष्पावती इसकी माता थी। लालन पालन इसका कमलावती ब्राह्मणी ने किया। इसका जन्म गुफा में हुआ था। कहाँ हुआ था? जन्म गुफा में हुआ और लालन पालन भी गुफा में हुआ था। इस कारण इसको क्या कहा गया? गुहादित्य या गुहिलादित्य कहा गया था। इसने अपनी राजधानी कहाँ का निवासी था? ये नागदा का था, तो अपनी राजधानी यही कहलाने लगी। अर्थात राजधानी वैसे वास्तविक रूप से इसने वास्तव में राजधानी नहीं बनाई थी, लेकिन फिर भी अपने स्थान पर राजधानी कहलाने लगी थी। चलिएगा, मुख्य रूप से बप्पा रावल के द्वारा ये राजधानी बनाई जाती है। इसके बाद देखिएगा बप्पा रावल किसकी बात कर रहे हैं प्यारे दोस्तों? इसकी लगभग आठवीं पीढ़ी के आसपास कौन हुआ था? बप्पा रावल। आठवीं पीढ़ी के आसपास कौन हुआ था भाई? बप्पा रावल आठवीं पीढ़ी मानी जाती है इसकी। और बप्पा रावल का वास्तविक नाम जो माना जाता है ये कालभोज माना जाता है। क्या माना जाता है भाई? कालभोज माना जाता है। ये हारित ऋषि की गायें चराया करता था। हारित ऋषि के आशीर्वाद से इसने किसको? मानमोरी चित्तौड़ के शासक मानमोरी को पराजित किया। और मानमोरी को पराजित करके कहा जाता है कि जहां पर अधिकार कर लिया था किस पर? चित्तौड़गढ़ पर। चित्तौड़गढ़ पर लगभग कब? सात सौ सात सौ चौंतीस ईस्वी में इसने चित्तौड़ पर अधिकार कर लिया था। किसने कर लिया था? कालभोज ने। इसकी उपाधियों की बात करें तो कहा जाता है इसे बप्पा रावल कहा जाता है, इसे चार्ल्स मार्टिन कहा जाता है। अर्थात जो यूरोप में यहाँ पर चार्ल्स मार्टिन की संज्ञा दी गई थी, इसे चकवे कहा जाता है। क्या? चकवे कहा जाता है कि चारों दिशाओं को जीतने वाला, इस कारण से चकवे कहा जाता है। समर सिंह द्वारा लिखित चित्तौड़ प्रशस्ति में इसे विप्र कहा गया। क्या कहा गया? विप्र कहा गया। इसे राजगुरु भी कहा जाता है, इसे हिंदुआ सूरज भी कहा जाता है या हिंदू सूरज भी कहा जाता है। ये सारी इसकी उपाधियां हैं। क्या है भाई? इसकी उपाधियां हैं। सारी उपाधियां किसकी है भाई? इसकी उपाधियां देखने को मिलती है। ये सारी उपाधियां किसकी है? बप्पा रावल की उपाधियां हमने कल देख ली थी। इसके पश्चात बप्पा रावल के बारे में मैंने ये बताया अभी थोड़ी देर, मानमोरी को पराजित किया। मानमोरी को पराजित करने के पश्चात इसने नागदा राजधानी बनाई। राजधानी किसको बनाया था? नागदा को बना लिया था। इसके पश्चात गुहिल वंश का वास्तविक संस्थापक इसी को माना जाता है। ध्यान से समझना, यहाँ पर गुहिल वंश का वास्तविक संस्थापक किसको माना जाता है भाई? बप्पा रावल को कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पर क्या दिक्कत है? यहाँ पर मानमोरी वही पूरी घटना आपने देख ली थी सात सौ चौंतीस ईस्वी की। चलिए इसी के पश्चात बात करें तो यहाँ पर बप्पा रावल ने मेवाड़ का प्रथम शासक था जिसने शुद्ध सोने के सिक्के चलाए जो एक सौ पंद्रह ग्रेन के थे। कितने थे भाई? इनका वेट कितना माना जाता है? एक सौ पंद्रह ग्रेन के सोने के सिक्के माने जाते हैं। और ये सोने के सिक्के किसके द्वारा चलाए गए थे? ये सोने के सिक्के बप्पा रावल के द्वारा चलाए गए थे। बप्पा रावल के द्वारा ये सोने के सिक्के चलाए जाते हैं। और इसके बाद इसने कहाँ पर एक लिंगी जी का मंदिर का निर्माण करवाया था। कहाँ पर? देखिए कहाँ पर करवाया था भाई? जहां पर जाने की इसने एक लिंगी जी का मंदिर का निर्माण करवाया था। एक लिंगी और एक लिंगी जी के मंदिर का कहा जाता है कि इसको शिव मंदिर है। क्या है? शिव मंदिर है। इसे पाशुपत संप्रदाय का मंदिर भी कहते हैं। ठीक है, एकलिंगी जी का मंदिर कहाँ पर करवाया था भाई? ये कैलाशपुरी उदयपुर में। कहाँ पर? यहाँ पर लिख लेना कैलाशपुरी। कहाँ पर? कैलाशपुरी। कहाँ पर करवाया था? कैलाशपुरी। और ये कहाँ पर पड़ता है? उदयपुर में। कहाँ पर पड़ता है पड़ता है भाई? उदयपुर में। कैलाशपुरी उदयपुर में ये एकलिंगी जी का मंदिर बना हुआ है, जो शिव का मंदिर माना जाता है। ये पाशुपत संप्रदाय का मंदिर माना जाता है। मेवाड़ के शासक एकलिंगी जी को अपना राजा मानते थे। क्या मानते थे भाई? अपना राजा मानते थे और अपने आप को इसका गुलाम या दीवान माना करते थे। क्या मानते थे? अपने आप को इसका दीवान या प्रधानमंत्री माना करते थे। अर्थात हमारा राजा कौन है? एकलिंगी जी, और स्वयं को अपना दीवान मानते थे। जब मेवाड़ में जब युद्ध करने के लिए शासक जाता था या रियासत से बाहर जाया करता था, तो इससे क्या है, एकलिंगी जी से आशीर्वाद प्राप्त करता था यहाँ का राजा, और आशीर्वाद प्राप्त करने के बाद यहाँ से जाता था। इस आशीर्वाद प्राप्त करने को क्या कहा जाता था भाई? आस्का कहा जाता था। क्या कहा जाता था? आस्का कहा जाता था। पाकिस्तान में कहा जाता है कि ये कौन प्यारे दोस्तों, कौन यहाँ पर गजनी यानी कि अफगानिस्तान, कहां पर बप्पा राहुल कहां पर अफगानिस्तान चला जाता है। कहां पर चला जाता है? अफगानिस्तान। कहां पर चला जाता है? अफगानिस्तान। अफगानिस्तान। और अफगानिस्तान में किसको पराजित कर देता है? यहाँ के शासक को पराजित कर देता है। किसको पराजित कर देता है? यहाँ के शासक को पराजित कर देता है। किसको पराजित कर देता है? शासक को। शासक को पराजित करता है। और शासक को पराजित कर देने के पश्चात यहाँ पर अपने भांजे को नियुक्त कर देता है। किसको नियुक्त कर देता है? यहाँ पर अपने, यहाँ पर मोहम्मद आदिल हुआ करता था। इस आदिल को, या यहाँ का शासक कौन था? आदिल। कौन था? इस आदिल को पराजित कर देता है। आदिल को पराजित कर देने के पश्चात कहा जाता है कि यहाँ के आदिल को पराजित कर देने के, यहाँ का शासक कौन था? आदिल को पराजित करने के पश्चात यहाँ पर किसको, यहाँ पर अफगानिस्तान या गजनी का शासक किसको बना देता है? अपने भांजे को बना देता है। अपने भांजे को बना देने के पश्चात ये कुछ इस पाकिस्तान के अपनी सेना को कुछ समय के लिए एक स्थान पर रोकता है भाई। क्या करता है ये? एक स्थान पर रोकता है। और उस स्थान पर क्या सेना यानी कि रावल, रावल तो खुद का नाम था, इस कारण स्थान विशेष को या गांव विशेष को क्या कहते थे उस समय? गांव को पिंडी कहा करते थे। क्या कहा करते थे? पिंडी कहा करते थे। इस कारण इसने जिस स्थान पर रोकी गई तो यहाँ पर एक नगर बस गया जिसको क्या कहा जाता है? रावलपिंडी। क्या कहा जाता है भाई? रावलपिंडी नगर की स्थापना कहाँ पर? पाकिस्तान में। किसके नाम पर की जाती है? पाकिस्तान के रावलपिंडी नगर की स्थापना किसके? बप्पा रावल के नाम पर की जाती है, ये ध्यान रखना। और यहाँ का शोएब अख्तर बॉलर हुआ है भाई, जिसे रावलपिंडी एक्सप्रेस कहा जाता था, कहा जाता है। ठीक है, ये यहीं से संबंध रखता है, रावलपिंडी नगर से ही संबंध रखता है। तो यहाँ तक की जानकारी हमने प्राप्त कर ली थी। इसके बाद अल्लट के बारे में हमने पढ़ा था। अल्लट के बारे में क्या क्या पढ़ा था, इसने नौकरशाही की स्थापना की थी। सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न इसका क्या है प्यारे दोस्तों, अल्लट का नौकरशाही की स्थापना की थी। आहाड़ को राजधानी बनाया था, आहाड़ को राजधानी बनाया था। मेवाड़ की राजधानी किसको, आहाड़ को बनाया था। और हूण राजकुमारी, कौन प्यारे दोस्तों, हूण राजकुमारी हरिया देवी से विवाह कर किया है और विवाह प्रथम मेवाड़ का प्रथम विदेशी विवाह या राजस्थान का प्रथम विदेशी विवाह माना जाता है। ये सारी जानकारी हमने प्राप्त कर ली थी। अब आज बढ़ते हैं आगे, देखिए इसके पश्चात यहां पर होता है शक्ति कुमार। कौन होता है भाई? शक्ति कुमार। कौन होता है? यहां पर देखिएगा किसका नाम ले रहे हैं हम, शक्ति कुमार। कौन होता है? शक्ति कुमार। यहाँ का शासक कहाँ का प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हमें ये ध्यान होना चाहिए कहाँ का, मेवाड़ की बात करें। किसकी बात करने जा रहे हैं? मेवाड़ की बात करने जा रहे हैं। और यहाँ का शासक कौन होता है? शक्ति कुमार। कौन होता है भाई? शक्ति कुमार यहाँ का शासक होता है। कौन होता है? शक्ति कुमार। अब शक्ति कुमार कोई वैसे विशेष व्यक्ति नहीं था, शासक तो बन जाता है ये शक्ति कुमार, लेकिन कहा जाता है इसके ऊपर कौन, यहां पर परमार, परमार शासक होता है मुंज। कौन प्यारे दोस्तों? परमार शासक मुंज के द्वारा आक्रमण किया जाता है। कौन? परमार, परमार शासक होता है मुंज। कौन प्यारे दोस्तों? परमार शासक मुंज इसके ऊपर आक्रमण करता है। क्या करता है भाई? इसके ऊपर क्या कर देता है? आक्रमण कर देता है। क्या कर देता है? आक्रमण कर देता है। और आक्रमण करके आक्रमण करके यहाँ पर किस पर अधिकार कर लेता है? अपने मेवाड़ पर अधिकार कर लेता है। कौन कर लेता है? मेवाड़ पर अधिकार कर लेता है। क्या कर लेता है? अधिकार कर लेता है, मेवाड़ पर अधिकार कर लेता है। अब मेवाड़ पर अधिकार हो जाने के पश्चात इसी के वंश में और इसी के कहा जाता है शासनकाल में कहा जाता है इसका पुत्र होता है, परमार का एक पुत्र होता है जिसे भोज परमार कहा गया। क्या कहा गया? भोज परमार। कौन हुआ भी? भोज परमार। कौन हुआ? भोज परमार हुआ। इस भोज परमार के द्वारा क्या किया जाता है प्यारे दोस्तों, इस पर अधिकार कर लिया जाता है। बाद में शासक, इसके बाद कौन शासक बनता है? भोज परमार। कौन शासक बनता है यहाँ का? मेवाड़ का शासक कौन बनता है? भोज परमार। कौन बनता है यहाँ का शासक जो बनता है प्यारे दोस्तों, यहाँ का यहाँ का शासक कौन बनता है? भोज परमार। यहाँ का शासक कौन बनता है? नेक्स्ट, मेवाड़ का शासक भोज परमार बन जाता है। मुंज परमार शक्ति कुमार को पराजित करके मेवाड़ पर अधिकार कर लेता है और यहाँ का शासक इसके बाद मुंज परमार के बाद कौन बन जाता है भाई? कौन बन जाता है? अर्थात यहाँ पर भोज परमार शासक बन जाता है। अब भोज परमार शासक बन जाता है तो कहा जाता है कि ये क्या करवाता है, यहाँ पर एक मंदिर का निर्माण करवाता है। कहां पर भाई? एक मंदिर का निर्माण करवाता है। कहां पर? मेवाड़ में। मेवाड़ में इस भोज परमार के द्वारा एक मंदिर का निर्माण करवाया जाता है। देखिएगा देखिएगा इसके द्वारा एक मंदिर का निर्माण करवाया जाता है। वो मंदिर कौन सा था प्यारे दोस्तों? त्रिभुवन नारायण। कौन से मंदिर का? त्रिभुवन नारायण, त्रिभुवन नारायण, त्रिभुवन नारायण के मंदिर का निर्माण करवाता है। कौन से मंदिर का निर्माण करवाता है? त्रिभुवन नारायण का मंदिर का निर्माण कराता है। कहां पर? चित्तौड़ में। कहां करवाता है भाई? चित्तौड़ में। कहां करवाता है भाई? त्रिभुवन नारायण मंदिर का निर्माण करवाता है। त्रिभुवन नारायण मंदिर का निर्माण कहां पर करवाया जाता है? चित्तौड़ में करवाया जाता है। चित्तौड़ में करवाने के पश्चात कहा जाता है कि इसका जीर्णोद्धार, इस मंदिर का जीर्णोद्धार कालांतर में, कब? कालांतर में इस मंदिर का जीर्णोद्धार, क्या प्यारे दोस्तों? रिकंस्ट्रक्शन, जीर्णोद्धार यानी दोबारा निर्माण या पुनर्निर्माण। किसके जीर्णोद्धार किसके द्वारा? आगे चलकर महाराजा मोकल होगा। यहाँ का कौन होगा? महाराजा मोकल, महाराणा महाराणा और महाराणा मोकल के द्वारा इसका जीर्णोद्धार करवाया गया। किसका? इस मंदिर का, त्रिभुवन नारायण के मंदिर का पुनर्निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? महाराजा मोकल के द्वारा करवाया जाएगा। और इसका नाम बदलकर क्या कर दिया जाएगा? और इसका नाम क्या कर दिया जाएगा प्यारे दोस्तों? इसका नाम बदलकर क्या कर दिया जाएगा? इसका नाम यहाँ पर समिद समिदेश्वर मंदिर कर दिया जाएगा। क्या? समिदेश्वर, समिदेश्वर, समिदेश्वर मंदिर क्या कर दिया जाएगा भाई? समिदेश्वर मंदिर कर दिया जाएगा। अब देखिएगा त्रिभुवन नारायण का मंदिर का निर्माण किसने, ये कौन सी शैली में बना हुआ है? ये प्रतिहार शैली में, गुर्जर, कौन सी में? गुर्जर प्रतिहार, प्रतिहार शैली में बना हुआ है। गुर्जर प्रतिहार शैली में बना हुआ है। किस कौन सी शैली में बना हुआ है? गुर्जर प्रतिहार शैली में बना हुआ है ये मंदिर। कौन सी शैली में बना हुआ है भाई? गुर्जर प्रतिहार शैली में बना हुआ मंदिर माना जाता है। कौन सा? त्रिभुवन नारायण का मंदिर। और कहां पर बना हुआ है भाई? ये चित्तौड़गढ़ में बना हुआ है। इसका पुनर्निर्माण किसने करवाया? मोकल ने करवाया। और इसे मोकल मंदिर भी कहते हैं। वर्तमान में क्या कहते हैं इसे? मोकल मंदिर भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? मोकल, मोकल मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। क्या? मोकल मंदिर भी इसे कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? मोकल मंदिर के नाम से भी इसे जाना जाता है। ये सारी जानकारी आपको हो जानी चाहिए, ठीक है। इसके बाद देखिएगा क्या कंडीशन है। शक्ति कुमार होता है, शक्ति कुमार के के ऊपर आक्रमण करता है मुंज परमार। मुंज परमार आक्रमण करने के पश्चात इसके ऊपर अधिकार कर लेता है। अधिकार कर लेने के पश्चात क्या जानकारी मिलती है? इसका बेटा होता है एक अयोग्य शासक था शक्ति कुमार, इस कारण इसके ऊपर अधिकार करने के बाद इसका इसका वंशज या शासक बनता है। कौन बनता है? या इसका पुत्र शासक तो भोज परमार। भोज परमार शासक बनने के बाद यहाँ पर चित्तौड़गढ़ में त्रिभुवन नारायण मंदिर का निर्माण करवाता है चित्तौड़ में। और इस चित्तौड़ का इस त्रिभुवन नारायण का जीर्णोद्धार, इस मंदिर का जीर्णोद्धार किसके द्वारा करवाया जाता है? मोकल के द्वारा करवाया जाता है। इसका नाम बदलकर क्या कर देता है? ये समिद्धेश्वर मंदिर कर देता है। और कालांतर में इसे किसके नाम से जानते हैं? मोकल मंदिर के नाम से भी जानते हैं। ये सारी जानकारी हमें यहाँ पर, पर जानकारी मिलती है, ठीक है प्यारे दोस्तों। अब बात करते हैं नेक्स्ट।
इसके कुछ समय पश्चात यहां पर एक शासक होता है और उसे किस नाम से जानते हैं? रणसिंह। कौन सा शासक होता है भाई? रणसिंह। कौन सा? रणसिंह। कौन होता है? रणसिंह। और इसी को कर्ण सिंह भी कहते हैं। क्या कहते हैं? इसी को कर्ण सिंह के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं भाई? कर्ण सिंह के नाम से। रणसिंह या कर्ण सिंह नामक एक शासक होता है और ये कहाँ होता है भाई? मेवाड़ में। कहाँ होता है भाई ये? रणसिंह या कर्ण सिंह नाम का एक शासक होता है और ये कहाँ होता है? मेवाड़ में। mewad riyasat में ये शासक होता है। और शासक होने के बाद प्यारे दोस्तों इसको किस नाम से जानते हैं भाई? हम इसको जानते हैं, किस नाम से जानते हैं? ऊपर चलिएगा, चलिए बेटा, क्या कंडीशन है? यहाँ पर एक शासक होता है। कौन सा शासक होता है? शासक होता है रणसिंह। रणसिंह शासक होता है। तो रणसिंह शासक होने के बाद कहा जाता है इस रणसिंह के दो पुत्र होते हैं। कितने? दो पुत्र हो जाते हैं। कौन कौन से? एक तो क्षेम सिंह, एक राहप। कितने? दो पुत्र होते हैं। कितने पुत्र होते हैं भाई? इसके दो पुत्र हो जाते हैं, एक तो क्षेम सिंह और एक राहप। कौन हो जाते हैं भाई? देख, रणसिंह या इसी के बात करते हैं यहाँ, इसी के दो पुत्र होते हैं। कितने पुत्र होते हैं? दो पुत्र होते हैं। यहां पर देखिएगा प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन है। यहां पर एक तो के पुत्र कितने होते हैं? के पुत्र की बात करते हैं। क्या बात कर रहे हैं? पुत्र। एक तो क्षेम सिंह, क्या होता है? क्षेम सिंह, ठीक है। और दूसरा पुत्र होता है राहप। कौन होता है? राहप। ठीक है प्यारे दोस्तों, अब क्या कंडीशन होती है? ये दोनों पुत्र, अर्थात यहां पर क्या सिचुएशन होती है, यहां से जो मेवाड़ का इतिहास है वो दो भागों में बट जाता है। क्या बट जाता है भाई? कैसे बट जाता है? इसका जो पुत्र है और ये एक, ये अलग जाकर बस जाता है, ये अलग जाकर बस जाता है। जहां पर जो गुहिल वंश है, कौन सा प्यारे दोस्तों? ये गुहिल वंश। किसकी बात कर रहे हैं? गुहिल वंश। अभी तक गुहिल वंश ही चल रहा था। कौन सा? गुहिल वंश। और गुहिल वंश यहाँ पर क्या कंडीशन हो जाती है? यहाँ पर दो भागों में विभाजित हो जाता है। ये राहप, ये जो क्षेम सिंह है, ये क्षेम सिंह एक शाखा की स्थापना करता है जिसे रावल शाखा कहते हैं। कौन सी शाखा? एक शाखा की स्थापना करते हैं और उसको क्या कहते हैं भाई? रावल शाखा की स्थापना करता है। कौन सी? रावल शाखा की स्थापना करता है। क्या? रावल शाखा की स्थापना करता है। ठीक है, इसके यहाँ पर रावल शाखा की स्थापना कर दी जाती है। और ये जो है यहाँ से निकलकर कहाँ चला जाता है भाई, ये निकलकर चला जाता है और ये राणा शाखा की स्थापना करता है। किसका स्थापना करता है? ये राणा शाखा की स्थापना करता है। और ये कहाँ पर जाकर बस जाता है? ये सिसोदा, कहाँ पर भाई? सिसोदा ठिकाने में जाकर बस जाता है। कहाँ जाकर बस जाता है? सिसोदा ठिकाने में जाकर बस जाता है। सिसोदा ठिकाने में कहाँ चला जाता है? ये सिसोदा ठिकाने में जाकर बस जाता है, सिसोदा ठिकाने में बस जाता है। और यहाँ से इस वंश को क्या कहते हैं भाई? सिसोदिया वंश भी कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? सिसोदिया। क्या कहते हैं? सिसोदिया वंश भी कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? और इस वाले वंश को क्या कहेंगे? इस वंश को क्या कहेंगे भाई? इधर इधर वाला जो शाखा चलेगी, इधर वाली जो शाखा चलेगी प्यारे दोस्तों, ये किसके, ये वाली जो शाखा चलेगी ये कहाँ चलेगी? ये चित्तौड़गढ़ में। और ये इधर वाली जो शाखा चलेगी ये सिसोदा ठिकाने, और इधर वाले सिसोदिया वंश कहलाएगा। और इधर किसके द्वारा, किसके द्वारा चलाया गया भाई? राणा शाखा। ये दो भागों में बट गया, एक इधर वाला और एक इधर वाला। ठीक है। राहप ने किस शाखा की स्थापना की? राणा शाखा की। इधर क्षेम सिंह के जो वंशज हुए ये कहाँ के कहलाए? ये चित्तौड़ के। कहाँ कहलाए? ये चित्तौड़ के कहलाए प्यारे दोस्तों। अर्थात अब आगे कौन सी बढ़ेगी? ये वाली आगे बढ़ेगी। कौन सी आगे बढ़ेगी भाई? ये वाली आगे बढ़ेगी। इस प्रकार से यहाँ पर दो पुत्रों के द्वारा इसको गुहिल वंश को दो भागों में बांट दिया जाता है। और दो भाग कौन कौन से होते हैं प्यारे दोस्तों? एक तो राणा शाखा और दूसरी रावल शाखा। अब चित्तौड़ वाला वंश आगे बढ़ेगा। कौन सा वंश आगे बढ़ेगा भाई? चित्तौड़ वाला वंश आगे बढ़ेगा। और कालांतर में आगे जाकर ये वापस एक हो जाएंगे। एक हो जाने के बाद आगे वाले शासक क्या कहलाएंगे? इसी वंश के कहलाएंगे, सिसोदिया ठिकाने के कहलाएंगे। ठीक है, क्या समझ में आया आपको? अर्थात रणसिंह, रणसिंह या कर्ण सिंह, कर्ण सिंह के दो पुत्र होते हैं। दो पुत्र होते हैं तो इस वंश को कितने भागों में बांट देते हैं? एक तो क्षेम सिंह होता है, एक राहप होता है। ये गुहिल वंश को दो भागों में बांट देते हैं। ये अपने नाम से एक रावल शाखा की स्थापना करता है और रावल शाखा कहलाती है। रावल रतन सिंह, रावल समर सिंह, ये वाले इधर वाले लगाएंगे। और इधर वाले क्या लगाएंगे भाई? सिसोदा या सिसोदिया लगाएंगे या फिर राणा लगाएंगे। क्या लगाएंगे भाई? राणा हमीर, राणा प्रताप, ये वाला कंडीशन यहां पर देखने को मिलेगा। यहां तक समझ में आ गया सभी को। इसके बाद अब कंडीशन क्या होगी भाई? कंडीशन ये होगी कि इसके बाद जो सिचुएशन होती है, अब क्या कंडीशन, ये तो आ जाता है और कहा जाता है कि ये ठीक है। अब क्षेम सिंह होता है, कौन होता है भाई? देखिए अब यहां पर क्षेम सिंह कौन बन जाता है? यहां पर चित्तौड़ का शासक क्षेम सिंह बन जाता है। कौन बन जाता है भाई? क्षेम सिंह चित्तौड़ का शासक बन जाता है। कौन बन जाता है? क्षेम सिंह। कौन बन जाता है यहाँ पर? क्षेम सिंह कहाँ का शासक बन जाता है? ये मेवाड़ का शासक बनता है। कौन बन जाता है भाई? क्षेम सिंह चित्तौड़ का शासक बन जाता है या मेवाड़ का शासक बन जाता है। अब ये शासक तो बन जाता है, कहा जाता है कि ये शासक बन जाता है। शासक बन जाने के पश्चात और इसके भी दो पुत्र होते हैं। कितने पुत्र होते हैं? इसके भी दो पुत्र होते हैं।
चलिए, इसके भी दो पुत्र होते हैं। कितने पुत्र होते हैं भाई? इसके भी दो पुत्र हो जाते हैं। कौन कौन से? एक तो है सामंत सिंह। कौन सा? सामंत सिंह। एक कौन सा है? सामंत सिंह। इसका एक पुत्र कौन है? इसके क्या है? ये दो पुत्र होते हैं। क्या होते हैं भाई इसके? ये पुत्र। कितने पुत्र होते हैं? एक तो सामंत सिंह, क्या कहते हैं इसको? सामंत सिंह। और सामंत सिंह कहा जाता है कि यहाँ पर सामंत सिंह के बाद दूसरा जो वाला पुत्र है वो क्या कहलाता है? कुमार सिंह। कौन सा दूसरा पुत्र? कुमार सिंह। कौन सा? कुमार सिंह। यहाँ पर एक कौन सा पुत्र? एक तो कुमार सिंह और एक जो पुत्र होता है सामंत सिंह। कौन सा भाई? एक सामंत सिंह और एक कुमार सिंह, दो पुत्र होते हैं। दो पुत्र होते हैं, हो जाते हैं भाई। अब दो पुत्र किसके? छेम सिंह। ठीक है। अब कंडीशन क्या होता है प्यारे दोस्तों, यहां पर सिचुएशन ये होती है कि कीर्तिपाल, इस समय कीर्तिपाल होता है और यहां का चित्तौड़ का शासक कौन, देखिएगा कहां का चित्तौड़ का शासक कौन बन जाता है? यहां पर कीर्तिपाल बना, कीर, ये सॉरी सामंत सिंह कहां का? चित्तौड़ का शासक बनता है। सामंत सिंह इस समय जालोर का शासक हुआ करता था कीर्तिपाल। कौन हुआ करता था भाई? कीर्तिपाल या कीतु। और कहा जाता है ये कहाँ का? जालोर का कीर्तिपाल किसके ऊपर? सामंत सिंह के ऊपर आक्रमण करता है। आक्रमण करके इसे पराजित कर देता है। किसे पराजित कर देता है? सामंत सिंह को पराजित कर देता है। पराजित कर देने के पश्चात कहां पर? चित्तौड़ पर अधिकार कर लेता है। चलेगा तो कौन प्यारे दोस्तों, सामंत सिंह पर कौन आक्रमण करता है? जालोर का, जालोर का कीर्तिपाल, कीर्तिपाल, जालोर का कीर्तिपाल सामंत सिंह को पराजित कर पराजित कर चित्तौड़ पर अधिकार कर लेता है, चित्तौड़ पर अधिकार कर लेता है, अधिकार अधिकार कर लेता है। इसको पराजित कर भाई, सामंत सिंह को पराजित कर जालोर का कीर्तिपाल किसको? सामंत सिंह के ऊपर अर्थात चित्तौड़ के ऊपर अधिकार जमा लेता है। अर्थात अब चित्तौड़ के ऊपर किसका? कीर्तिपाल का अधिकार हो जाता है। कीर्तिपाल का अधिकार हो जाने के पश्चात क्या होता है प्यारे दोस्तों आगे, और ये सामंत सिंह है ये किधर चला जाता है? ये सामंत सिंह आगे चला जाता है, कहाँ? ये वागड़ चला जाता है। सामंत सिंह कहाँ चला जाता है? सामंत सिंह, सामंत सिंह वागड़ में वागड़ में गुहिल वंश की स्थापना करता है। किसकी स्थापना करता है भाई? वागड़ क्षेत्र में गुहिल वंश की स्थापना करता है और अपनी राजधानी अपनी राजधानी किसको बनाता है भाई? ये बड़ौदा को बनाता है। किसको बनाता है? वर्तमान का जो बड़ौदा है उस समय उस समय ये कहा जाता है किसने नाम से? वटपद्रक के नाम से जाना जाता था। किसके नाम से? वट पद्रक। किसके नाम से जाना जाता था? वर्तमान में बड़ौदा, जो कहां पर पड़ता है? गुजरात में। ये कहां पर पड़ता है भाई? बड़ौदा जो गुजरात का है, कहां पर पड़ता है वर्तमान में? ये गुजरात का बड़ौदा है। ये वटपद्रक को बनाता है। राजधानी किसको बना लेता है? वटपद्रक को अपनी राजधानी बना लेता है। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों, अब कंडीशन क्या है कि यहाँ पर यहाँ पर ये जो सामंत सिंह है, आगे चलकर क्या होगा? तराइन का द्वितीय युद्ध होता है ग्यारह सौ बानवे में। क्या होगा? तराइन के द्वितीय युद्ध होता है ग्यारह सौ बानवे में। कब प्यारे दोस्तों? तराइन के द्वितीय युद्ध कब होता है? ग्यारह सौ बानवे में। ठीक है, ठीक है, ये सामंत सिंह की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं हम? सामंत सिंह की। सामंत सिंह की बातें कर रहे हैं। और सामंत सिंह सामंत सिंह कौन प्यारे दोस्तों? सामंत सिंह तराइन के द्वितीय युद्ध में, तराइन के तराइन के सेकंड युद्ध सेकंड युद्ध कब? ग्यारह सौ बानवे में पृथ्वीराज की ओर से लड़ता हुआ वीर गति को प्राप्त हो जाता है। पृथ्वीराज पृथ्वीराज की ओर से लड़ता हुआ हुआ वीर गति को प्राप्त होता है। क्या होता है भाई? वीर गति को प्राप्त हो जाता है। क्या प्राप्त हो जाता है भाई? वीर गति को प्राप्त होता है। ठीक है, वीर गति को प्राप्त हो जाता है। अर्थात ये जो सामंत सिंह है, अब क्या कंडीशन है प्यारे दोस्तों, वैसे तो ज्यादा यशस्वी शासक नहीं हुआ, एक कमजोरी शासक माना जाएगा, क्योंकि जालोर की कीर्तिपाल ने इसको पराजित कर दिया। पराजित करके किस पर? चित्तौड़ पर अधिकार कर लिया। अधिकार करने के पश्चात क्या करता है प्यारे दोस्तों, ये सामंत सिंह यहाँ से चला जाता है। कहाँ चला जाता है? डूंगरपुर बांसवाड़ा क्षेत्र में, वहां पर बांगड़ वागड़ क्षेत्र में चला जाता है। चला जाने के पश्चात वहां पर किसके? गुहिल वंश की स्थापना करता है। कौन? सामंत सिंह। और अपनी जो राजधानी बनाता है वटपद्रक को बनाता है। किसको बनाता है? वटपद्रक को बनाता है, यानी वर्तमान में किसे? बड़ौदा को बनाता है। और ये कहाँ पर पड़ता है? वर्तमान में ये गुजरात में पड़ता है, जिसे बड़ौदा के नाम से जानते हैं। और कहा जाता है ये जो कौन सामंत सिंह है, सामंत सिंह आगे चलकर जो तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था पृथ्वीराज और गोरी के मध्य, किसके बीच हुआ था भाई? तराइन का द्वितीय युद्ध पृथ्वीराज और गोरी के मध्य ग्यारह सौ बानवे में जो तराइन का युद्ध हुआ था, उसमें ये वीरगति को प्राप्त होता है। कौन? सामंत सिंह। तो ये सामंत सिंह की कहानी यहाँ पर खत्म हो जाती है। और इधर कुमार सिंह कहा जाता है, ये कीर्तिपाल को पराजित करके, कौन प्यारे दोस्तों? अब बात आती है किसकी?
अब बात किसकी आती है भाई? कुमार की, ठीक है। इसकी बात करें तो यहां पर जो जानकारी मिलती है प्यारे दोस्तों, क्या कंडीशन है, यहां पर ये कुमार सिंह है। कुमार सिंह बाद में आगे चलकर क्या करते हैं, इस कीर्तिपाल को पराजित करता है। क्या करता है भाई? कीर्तिपाल को पराजित करके पराजित करके किसके ऊपर, वापस चित्तौड़ के ऊपर अधिकार कर लेता है। कौन भाई? ये कुमारपाल क्या करता है, कुमारपाल, कौन? कुमारपाल कीर्तिपाल को पराजित कर, कीर्तिपाल को कीर्तिपाल को पराजित कर पराजित कर चित्तौड़ पर चित्तौड़ पर अधिकार कर लेता है। क्या कर लेता है भाई? अधिकार अधिकार कर लेता है, अधिकार कर लेता है। ठीक है प्यारे दोस्तों, ये चित्तौड़ पर अधिकार कौन कर लेता है? वापस पुनः कौन कर लेता है? कुमारपाल। कुमारपाल वापस चित्तौड़ पर अधिकार करने में सफल हो जाता है। अर्थात किसको पराजित करता है ये? ये पराजित करता है किसको? यहाँ पर कुमार सिंह को, सॉरी कुमार सिंह किसको? कीर्तिपाल को पराजित करता है। पराजित करने के पश्चात यहाँ तक की जानकारी आपको लगभग समझ में आ गई होगी प्यारे दोस्तों, ये सारी की सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। ठीक है, तो किस तरीके से हमने गुहिल वंश के दो पार्ट किए, गुहिल वंश के दो पार्ट किस प्रकार से किए देखिएगा यहाँ पर। देखिए रण सिंह का पुत्र या कर्ण सिंह का पुत्र कौन हुआ? एक तो क्षेम सिंह, एक राहप। राहप ने राणा शाखा चलाई और क्षेम सिंह ने रावल शाखा चलाई, जो चित्तौड़गढ़ की थी। ये सिसोदिया ठिकाने पर जाकर बस गया, वहां पर सिसोदिया वंश की स्थापना कर दी थी इसने। इसके पश्चात हमने देखा कि आगे चलकर इसके बाद जो हुआ क्षेम सिंह हुआ, इसके पुत्र था सामंत सिंह और कुमार सिंह। कुमार सिंह सामंत सिंह को पराजित कर देता है कीर्तिपाल जालोर वाला, और सामंत सिंह यहाँ से चलकर वागड़ क्षेत्र में, वागड़ क्षेत्र डूंगरपुर बांसवाड़ा वाले क्षेत्र में जाकर किसका, गुहिल वंश की स्थापना कर देता है। बाद में ये तराइन के युद्ध में वीरगति को प्राप्त हो जाता है। और कुमार सिंह क्या है कि वापस कीर्तिपाल को पराजित करके किसके ऊपर अधिकार कर लेता है प्यारे दोस्तों, ये अधिकार कर लेता है वापस चित्तौड़ के ऊपर अधिकार कर लेता है। अर्थात मेवाड़ का शासक कौन बन जाता है? वापस कुमार सिंह बन जाता है। ये जानकारी हमें मिलती है। इसके बाद जो आगे बढ़ते हैं प्यारे दोस्तों, कई सारी जानकारियां और लेते हैं। अब इसके बाद शासक बनता है प्यारे दोस्तों कौन, आगे चलकर रावल जैत्र सिंह शासक बनता है। कौन बनता है भाई? नेक्स्ट बढ़िया राजा है, शानदार राजा है, और इसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों। क्या पढ़ने जा रहे हैं? सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं इसकी, देखिएगा रावल, अब क्या लगने लग जाएगा, रावल जैत्र सिंह, जैत्र सिंह क्या लगने लग गया भाई अब रावल, और रावल जैत्र सिंह, कौन सा सिंह भाई? रावल जैत्र सिंह, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है भाई।
रावल जैत्र सिंह, ठीक है, रावल जैत्र सिंह यहाँ का शासक बन जाएगा। और शासक बन जाने के साथ प्यारे दोस्तों अब अब यहाँ से कहा जाता है कि इनके शासनकाल या सन वगैरह की भी जानकारी हमें मिलने लग जाती है। तो इसकी जो जानकारी हमें मिलती है कि लगभग इसका जो शासनकाल रहता है बारह सौ तेरह से लेकर बारह सौ तिरपन तक रहता है। इसका जो शासनकाल माना जाता है प्यारे दोस्तों कहाँ से कहाँ तक माना जाता है, इसका शासनकाल माना जाता है वो माना जाता है भाई कहाँ से कहाँ तक, देखिए बारह सौ तेरह से लेकर कहाँ से भाई बारह सौ तेरह से लेकर बारह सौ तिरपन ईस्वी तक, कहाँ तक बारह सौ तिरपन ईस्वी तक इसका शासनकाल माना जाता है। कौन से का, रावल जैत्र सिंह। अब रावल जैत्र सिंह की बात करें, ये इसका शासनकाल माना जाता है। ठीक है प्यारे दोस्तों, अब कहा जाता है कि इसके समय क्या होता है कि होता तो कुछ नहीं है। दिल्ली की बात करें, यहां पर इसके समय की बात करें तो इसके समय क्या होता है, देखिएगा एक महत्वपूर्ण युद्ध होता है। और युद्ध कैसे होता है देखिएगा, सबसे पहले हमें जानकारी ध्यान रखनी चाहिए। देखिएगा प्यारे साथ, अब बात करने जा रहे हैं हम किसकी, चलिएगा बेटा देखिए रावल जैत्र सिंह की बात करने जा रहे हैं। और रावल जैत्र सिंह क्या है कि इसके समय क्या क्या कंडीशन होती है, एक बहुत मजा युद्ध होता है। इस समय दिल्ली का शासक, किसकी बात कर रहे हैं प्यारे दोस्तों, दिल्ली का शासक, कहाँ का, दिल्ली का शासक, कहाँ का, दिल्ली का जो शासक था, दिल्ली का शासक था वो था इल्तुतमिश। कौन था, इल्तुतमिश। कौन था भाई, इल्तुतमिश। कौन था भाई, इल्तुतमिश दिल्ली का शासक था। कहाँ का शासक था भाई, इल्तुतमिश। कहाँ का, दिल्ली का शासक इल्तुतमिश बन जाता है। अब कंडीशन क्या है, इल्तुतमिश इधर राजस्थान की ओर देखता है और राजस्थान की ओर देखता है तो कहा जाता है कि ये राजस्थान की बात करें तो राजस्थान का मैप आप सभी ने देखा हुआ है, तो थोड़ा सा हम ड्राई यहाँ बनाएंगे को ध्यान रखें। यहाँ पर राजस्थान का ये जो मैप है प्यारे दोस्तों, इस तरह देखिएगा। आपको पता है प्यारे दोस्तों यहाँ पर पड़ता है आपका रणथंभौर। क्या पड़ जाता है इस जगह पर, कौन सा पड़ेगा, रणथंभौर। क्या पड़ेगा यहाँ पर पड़ेगा आपका कौन सा, रणथंभौर। कौन सा प्यारे दोस्तों, रणथंभौर। और इस समय यहाँ का शासक था कौन, वीर नारायण पंवार। कौन था, वीर नारायण पंवार या वीर नारायण, ध्यान रखें आप, ठीक है। कौन था? वीर नारायण। और दूसरी बार जो आक्रमण करता है ये कहां पर भाई? दूसरी यहां पर ध्यान दीजिएगा, ये वाला मेवाड़ का क्षेत्र। और इस मेवाड़ में कौन था इस समय यहाँ का? इस समय ये कौन सा था भाई? मेवाड़। क्या था भाई? मेवाड़। और मेवाड़ का कौन था? जैत्र सिंह। कौन था भाई? जैत्र सिंह शासक हुआ करता था। कौन शासक हुआ करता था भाई? जैत्र सिंह। इसके पश्चात बात करें तो यहाँ पर यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर चलेंगे, यहाँ पर एक स्थान पड़ता है आपका कौन सा? जालोर। कौन सा पड़ेगा? यहाँ पर एक स्थान पड़ेगा प्यारे साथियों, कौन सा वाला? जालोर। किसकी बात करें? यहाँ पर पड़ेगा आपका जालोर। क्या पड़ेगा? जालोर। और जालोर में कहा जाता है इस समय था उदय सिंह। कौन था? उदय सिंह। कौन था भाई? उदय सिंह। कौन था जालोर का शासक इस समय? उदय सिंह था। देखिएगा अब दिल्ली का शासक इल्तुतमिश बन जाता है। और उधर दिल्ली में वैसे तो तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ, तराइन के द्वितीय युद्ध के बाद पृथ्वीराज चौहान पराजित हो जाता है। पृथ्वीराज चौहान पराजित हो जाने के पश्चात अर्थात सॉरी कुतुबुद्दीन जो गुलाम वंश की स्थापना करता है, गुलाम वंश की स्थापना कर देने के पश्चात कहा जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद, कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद कौन? इल्तुतमिश शासक बनता है। कौन शासक बनता है? गोरी का गुलाम था कुतुबुद्दीन ऐबक। और गुरुबुद्दीन की किसकी? गोरी की मृत्यु हो जाने के बाद उसका गुलाम कौन था भाई? कुतुबुद्दीन ऐबक, जो यहाँ पर गुलाम वंश की स्थापना कर देता है। कहाँ पर? दिल्ली में या भारत में। और गुलाम वंश की स्थापना कर देने के पश्चात प्यारे साथियों गुलाम वंश की स्थापना कर देता है बारह सौ छह में। और बारह सौ छह में गुलाम वंश की स्थापना करने के पश्चात गोरी शासक ये ऐबक शासक बनता है। उसके पश्चात इसका गुलाम कौन था? इल्तुतमिश। इल्तुतमिश कहा जाता है, यहाँ का शासक बनता है। किसके बाद? कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद। ऐबक के बाद जो शासक बनता है, शासक बनने के पश्चात ये ऐबक तो ज्यादा साम्राज्यवादी था नहीं, उसने सोच लिया कि दिल्ली पर अधिकार हो गया, हो गया भारत पर अधिकार, बड़े मौज मस्ती से जीवन बिताना है, अपन को क्या लेना क्या देना, काय को इधर उठा पटक करे और उठा पटक करे तो क्यों करे, अपन का साम्राज्य बढ़िया है, दिल्ली पर अधिकार तो भारत पे अधिकार। इसने सोच लिया। सोच लेने के पश्चात क्या कहा, करा कुछ नहीं करा, चुपचाप कहा जाता है ये वीर गति को प्राप्त होता है। इसके बाद इल्तुतमिश शासक बनता है। इल्तुतमिश शासक बनता है। शासक बनने के पश्चात ये कौन सा शासक था प्यारे दोस्तों? साम्राज्यवादी शासक था। कैसा शासक था ये? साम्राज्यवादी शासक था। और साम्राज्यवादी शासक होने के साथ साथ प्यारे दोस्तों क्या करता है ये? ये करता है अपने साम्राज्यवादी नीति की घोषणा, अर्थात साम्राज्य का विस्तार करने की सोचता है। किसका विस्तार करने की? साम्राज्य का विस्तार करने की सोचता है। और साम्राज्य का विस्तार करने के बाद, करने के साथ साथ कहा जाता है कि ये कब प्यारे दोस्तों, सबसे पहले यहां पर कब प्यारे दोस्तों देखिएगा, यहां पर हम बात करने जा रहे हैं किसकी, यहां पर जो क्या करता है ये, यहां पर ये करता है क्या करता है प्यारे दोस्तों, ये बारह सौ बारह सौ छब्बीस में, कब प्यारे दोस्तों, बारह सौ छब्बीस में ये रणथंभौर के ऊपर आक्रमण करता है। क्या करता है? रणथंभौर के ऊपर आक्रमण करता है। क्या करता है भाई? रणथंभौर के ऊपर आक्रमण करता है, लेकिन इस आक्रमण में ये असफल हो जाता है। क्या होता है? बारह सौ छब्बीस में रणथंभौर के ऊपर आक्रमण करता है, लेकिन इल्तुतमिश क्या हो जाता है इसमें, इस आक्रमण में, कब की बात कर रहे हैं, यहां पर मैं लिख देता हूं प्यारे दोस्तों, किसकी बात कर रहे हैं, बारह सौ छब्बीस की। किसकी? बारह सौ छब्बीस। कब प्यारे दोस्तों? बारह सौ छब्बीस, ठीक है, बारह सौ बारह सौ छब्बीस। और बारह सौ छब्बीस में इल्तुतमिश, कौन प्यारे दोस्तों? इल्तुत इल्तुतमिश इल्तुतमिश किसके ऊपर? रणथंभौर पर आक्रमण करता है। किस पर? इल्तुतमिश रणथंभौर, किस पर? रणथंभौर पर आक्रमण करता है, आक्रमण आक्रमण करता है, लेकिन असफल होता है। क्या होता है? असफल होता है। क्या होता है भाई? असफल होता है ये, ठीक है। और यहां पर विजय कौन हो जाता है? वीर नारायण पवार। कौन विजय होता है यहां पर? विजय कौन होता है? विजय कौन होता है? विजय होता है वीर नारायण। कौन होता है? वीर नारायण विजय होता है। कौन होता है यहां पर विजय? वीर नारायण विजय हो जाता है, रणथंभौर का शासक, ठीक है। अब इसको क्या कहता है कि ये जीत जाता है, लेकिन कहा जाता है इसका चाचा इसको इल्तुतमिश, भाई तू जीत गया, तू तेरी इतनी हिम्मत थी कि यार मेरे को तूने हरा दिया, एक दिल्ली के शासक ने रणथंभौर के शासक को, सॉरी दिल्ली के शासक को रणथंभौर के शासक ने हरा दिया, चल तू यहाँ दिल्ली आ, तेरे को क्या करेंगे, सम्मानित करेंगे। किसको? वीर नारायण कुमार को ऐसा झूठा जैसा देकर कौन बुला लेता है? इल्तुतमिश बुला लेता है। कहां पर? दिल्ली में। और कहता है कि तेरे को सम्मानित करेंगे। और तो इसके चाचा ने समझाया कि चल मत जाना, की चले मत जाना, लेकिन कहा जाता है कि तू मेरी प्रगति से साले क्या करता है, जलता है, इस कारण मना कर रहा है। तो कहा जाता है ये चाचा की बात नहीं मानता और कहाँ चला जाता है? दिल्ली चला जाता है। और दिल्ली चला जाने के पश्चात क्या करता है प्यारे दोस्तों, इसको दिल्ली बुला लेता है। कौन? दिल्ली बुला लेता है इल्तुतमिश। कहाँ बुला देता है भाई? दिल्ली बुलाता है। कहाँ बुलाता है? दिल्ली बुलाता है। और दिल्ली में क्या करता है, इसको मरवा देता है। क्या करता है? मरवा देता है, ठीक है। इसको क्या कर देता है? मार देता है दिल्ली बुलाकर, वहीं दिल्ली बुलाकर इसको मरवा दिया जाता है। किसको? वीर नारायण को, ठीक है। अब कंडीशन क्या होती है, बारह सौ छब्बीस में यहां आक्रमण किया और बारह सौ सत्ताईस में, कब प्यारे दोस्तों, बारह सौ सत्ताईस में कहां? मेवाड़ के ऊपर आक्रमण करता है। किसके ऊपर आक्रमण करता है? और बारह सौ सत्ताईस में जो आक्रमण करता है प्यारे दोस्तों, कौन सा युद्ध होता है यहां पर देखिएगा, कौन सा युद्ध होता है यहां पर देखिए प्यारे दोस्तों, क्या कंडीशन होती है बारह सौ सत्ताईस में। कब?
बारह सौ सत्ताईस में, बारह सौ सत्ताईस में होता है भूताला का युद्ध। कौन सा? भूताला का युद्ध, भूताला का युद्ध। क्या प्यारे दोस्तों, भूताला का युद्ध। और भूताला का युद्ध किसके ऊपर करता है? ये भूताला का युद्ध होता है किसके ऊपर प्यारे दोस्तों? ये जो आक्रमण किया जाता है किसके ऊपर? अर्थात मेवाड़, एक तरफ तो मेवाड़, मेवाड़ वर्सेज किसके बीच? दिल्ली, मेवाड़ वर्सेज दिल्ली के बीच होता है। और दिल्ली यहाँ पर मेवाड़ का शासक कौन था प्यारे दोस्तों? जैत्र सिंह। कौन था? जैत्र सिंह था। कौन था भाई? जैत्र सिंह था। वर्सेज यहाँ पर दिल्ली का शासक कौन था? इल्तुतमिश। कौन? इल्तुत इल्तुतमिश था। कौन था भाई? इल्तुतमिश था। और जैत्र सिंह और इल्तुतमिश में यहाँ पर भयंकर युद्ध होता है, भूताला का युद्ध। और भूताला के युद्ध में कौन विजय होता है? यहाँ पर भूताला के युद्ध में विजय होता है यहाँ पर जैत्र सिंह। कौन विजय होता है यहाँ पर इस युद्ध में? जैत्र सिंह विजय होता है। कौन विजय होता है? जैत्र सिंह विजय हो जाता है। क्या हो जाता है भाई? विजय होता है। कौन? जैत्र सिंह। क्या होता है प्यारे दोस्तों? विजय कौन होता है इस युद्ध में? जैत्र सिंह की विजय हो जाती है। क्या हो जाती है भाई? जैत्र सिंह की इस युद्ध में विजय हो जाते हैं। किस किस के बीच? मेवाड़ और दिल्ली के शासक। मेवाड़ का शासक कौन था यहाँ पर? जैत्र सिंह था। और इस समय दिल्ली का शासक इल्तुतमिश था। और दोनों के बीच में कौन सा? भूताला का युद्ध बारह सौ सत्ताईस में होता है। कब होता है भाई? बारह सौ सत्ताईस में भूताला का युद्ध होता है। और भूताला के युद्ध में किसकी पराजय हो जाती है? इल्तुतमिश की। लेकिन कहा जाता है प्यारे दोस्तों ये पराजित तो हो गया, क्या पराजित तो हो गया, और पराजित हो जाने के पश्चात अभी तक इसकी राजधानी क्या हुआ करती थी? राजधानी क्या हुआ करती थी इसकी? अपने मेवाड़ की राजधानी क्या हुआ करती थी? नागदा। कौन? नागदा हुआ करती थी। और नागदा कहा जाता है कि नागदा ही राजधानी हुआ करती थी। और नागदा राजधानी होने के पश्चात कहा जाता है कि वास्तविक राजधानी तो नागदा ही थी, वैसे आहाड़ को अस्थायी बना लिया था। क्या? आहाड़ को अस्थायी राजधानी बना लिया था वास्तव में, लेकिन नागदा को क्या करता है ये? कौन? नागदा को नष्ट कर देता है। किसको? नागदा को क्या कर देता है ये? नष्ट कर देता है। इसको नष्ट कर देता है कौन? इल्तुतमिश। कौन करता है? नागदा को इल्तुतमिश नष्ट कर देते हैं। नागदा को इल्तुतमिश इल्तुतमिश नष्ट कर देता है। क्या कर देता है भाई? नष्ट यानी खत्म कर देता है, नष्ट कर देता है। ठीक है, ठीक है। अब क्या कंडीशन? नष्ट कर दिया इसने इसको, किसको? नागदा को खत्म कर दिया पूरे जीर्ण शीर्ण अवस्था में, अर्थात जो व्यक्ति मिले उसको मार काट मचा देता है और पूरे नागदा को नेस्तनाबूत करके क्या कर देता है? खदेड़ देता है, पूरे को निपटा देता है। प्यारे दोस्तों कौन? इल्तुतमिश। इस समय इसके जो सेनापति थे, किसके सेनापति प्यारे दोस्तों? एक मिनट, ठीक है, इसके सेनापति थे किसके? जैत्र सिंह के सेनापति। इसके सेनापति थे बालक और मदन। कौन थे? बालक और मदन।
क्या प्यारे दोस्तों, इसके जो सेनापति थे बालक और मदन थे। किसके? यहाँ पर जैत्र सिंह के जो सेनापति थे कौन थे भाई? बालक और मदन। यहाँ पर ध्यान रखें, बालक और मदन ये दोनों किसके सेनापति थे? ये इसके सेनापति थे। किसके? ये सेनापति थे। सेनापति किसके थे भाई? ये सेनापति किसके थे? इस युद्ध में जैत्र सिंह के सेनापति हुआ करते थे बालक और मदन। ये ध्यान रखना है आपको। आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए, कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि आला उदल कौन? आल्हा, कई बार ये आल्हा और उदल किसके थे? ये परमर्दी देव के। किसके थे ये? परमर्दी देव के। किसके थे ये? परमर्दी देव के। गोरा बादल, गोरा बादल, गोरा बादल ये किसके थे? रतन सिंह के। किसके? रतन सिंह के। किसके थे? रतन सिंह के। और ये जैत्र सिंह के कौन थे? बालक मदन, बालक और मदन, बालक और मदन किसके थे भाई? बालक और मदन किसके थे ये? बालक मदन किसके थे? ये टर्मिनोलॉजी है प्यारे दोस्तों, ये ध्यान रखनी है आपको। बालक मदन किसके सेनापति थे? ये किसके सेनापति थे? ये थे किसके? जैत्र सिंह के। किसके? जैत्र सिंह के। किसके? जैत्र सिंह के। और उसके पश्चात बात करें कुपा जेता, कुपा, कुपा और जेता, कुपा जेता किसके सेनापति हुए हैं? ये आपको पता है मालदेव के। किसके? ये मालदेव के। किसके हैं? मालदेव के सेनापति है कुपा जेता। ये मारवाड़ का शासक मालदेव, इसके सेनापति कौन हुए भाई? बालक, ये कुपा और जेता मालदेव के सेनापति थे। ये ध्यान रखने हैं आपको, ठीक है, ठीक है। और और क्या बच जाता है एक और, उदय सिंह के सेनापति गोरा सॉरी उसके जेमल और पत्ता, जेमल और पत्ता किसके थे? उदय सिंह के। ये भी ध्यान रखना, जेमल, जेमल और कौन? पत्ता। जेमल और पत्ता किसके थे? ये उदय सिंह के थे। किसके थे? उदय सिंह के। ये टर्मिनोलॉजी याद रख लेना, आपको ध्यान रह जाएगी। इस प्रकार से सारे के सारे सेनापति यहाँ पर ये याद रहना चाहिए आपको। कभी भी कोई सा भी प्रश्न उठाकर पूछा जा सकता है कि किसके कौन सेनापति थे। ये जोड़े हैं, ये सारे क्या है, ये ये सेनापतियों के जोड़े हैं। ये सेनापति के क्या है? ये सेनापति हुआ करते थे। क्या? सेनापति। और इधर क्या थे? ये राजा। इधर क्या है? ये राजा थे पूरे के पूरे, और ये सेनापति थे। कौन कौन? आला उदल प्रमर्दी देव के, गोरा बादल रतन सिंह के, बालक मदन जैत्र सिंह के, कुपा जेता मालदेव के, जेमल और पत्ता उदय सिंह के। और इस समय इस युद्ध में, भूताला के युद्ध में किसने भाग लिया था? बालक और मदन ने भाग लिया था। किसने भाग लिया था? और कहा जाता है बहुत वीर गति से लड़े थे, अर्थात बहुत बहादुरी से लड़े थे ये, और इसी युद्ध में वीर गति को प्राप्त होते हैं बालक और मदन। याद रह जाएगा प्यारे दोस्त। जब ये नागदा को नष्ट कर देता है कौन? इल्तुतमिश। नागदा को नष्ट कर देने के पश्चात कहा जाता है प्यारे दोस्तों, तो ये चित्तौड़ को, किसको?
चित्तौड़गढ़ को क्या बनाता है? ये राजधानी बनाता है। चित्तौड़गढ़ को कौन राजधानी, चित्तौड़गढ़ को राजधानी बनाता है। क्या बनाता है भाई? चित्तौड़गढ़ को राजधानी बनाता है। कौन? जैत्र सिंह। कौन बनाता है? जैत्र सिंह चित्तौड़गढ़ को क्या बना देता है? अपनी राजधानी बनाता है। ये ध्यान रखना है आपको। जैत्र सिंह के द्वारा किसको राजधानी बनाया जाता है? तो किसके द्वारा राजधानी बनाया जाता है? यहाँ पर किसके द्वारा राजधानी बना दिया जाता है भाई? राजधानी जैत्र सिंह के द्वारा बना दिया जाता है। ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी चाहिए और ये भूताला का युद्ध आपको समझ में आ जाना चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण जैत्र सिंह का ये युद्ध माना जाता है। क्या माना जाता है भाई? ये युद्ध सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। तो याद रह जाए आपका, जैत्र सिंह के द्वारा क्या किया गया। और उधर से देखिएगा क्या बात कर रहे थे हम, यहाँ पर युद्ध किया था, इधर जालोर के ऊपर भी आक्रमण करता है। जालोर के ऊपर कब करता है ये? बारह सौ सत्ताईस में यहाँ किया, बारह सौ अट्ठाईस में इसके ऊपर जालोर के ऊपर आक्रमण करता है। कौन? इल्तुतमिश। और जालोर का ये संधि कर लेता है। क्या कर लेता है भाई? इससे संधि कर लेता है। कौन? उदय सिंह इससे संधि कर लेता है। किससे? इल्तुतमिश से। किससे? इल्तुतमिश से, दिल्ली के शासक इल्तुतमिश से ये संधि कर लेता है। और संधि कर लेने के पश्चात प्यारे दोस्तों इस प्रकार से इसको किसको यहाँ पर शासक बनाने का कार्य कौन करता है? सॉरी राजधानी बनाने का कार्य कौन करता है? यहाँ पर जैत्र सिंह के द्वारा यहाँ पर राजधानी किसको बना दिया जाता है। ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी होगी प्यारे दोस्तों। तो आज समझ में आया ये चीजें? चलो देखिएगा, तो देखिएगा प्यारे दोस्तों, तो ये जैत्र सिंह था, किसके बारे में चर्चाएं कर रहे थे आज की क्लास में, क्या क्या देखा आपने? तो यहीं से आलू रावल, ये पिछली क्लास में हमने बात कर ली थी। अल ये देखिएगा यहीं से शक्ति कुमार, शक्ति कुमार ने आक्रमण किया, ये परमार मुंज ने शक्ति कुमार के ऊपर आक्रमण करके इसके ऊपर अधिकार कर लिया। किसके ऊपर? मेवाड़ के ऊपर अधिकार कर लिया। इसका शासक, इसका वंशज कौन? भोज परमार शासक बना। भोज परमार शासक बनने के पश्चात यहाँ का कौन? यहाँ का गुर्जर प्रतिहार का जो सॉरी ये भोज परमार शासक बन जाता है। बन जाने के पश्चात यहाँ पर त्रिभुवन नारायण मंदिर का निर्माण करवाता है। निर्माण करवाने के बाद इसे किसे, इसका जीर्णोद्धार मोकल के द्वारा करवाया गया। मोकल के द्वारा करवाया गया तो इसे त्रिभुवन नारायण मंदिर को किसके नाम से, समिद्धेश्वर मंदिर नाम दे दिया। इसे मोकल मंदिर भी कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? मोकल मंदिर भी कहते हैं। और ये किस शैली में निर्मित है भाई? गुर्जर प्रतिहार शैली में निर्मित माना जाता है। रण सिंह होता है उसके पश्चात इसके दो पुत्र होते हैं, एक क्षेम सिंह, एक राहाप। और क्षेम सिंह रावल शाखा की स्थापना करता है और राहाप राणा शाखा की स्थापना कर देता है। इसके पश्चात बात करें प्यारे दोस्तों, यहाँ पर क्षेम सिंह के भी दो पुत्र, एक सामंत सिंह, एक कुमार सिंह। कुमार सामंत सिंह जालोर के कहा जाता है, कीर्तिपाल इसको पराजित कर देता है। पराजित कर देने के बाद सामंत सिंह यहाँ से वांगड़ चला जाता है। वांगड़ चला जाने के पश्चात वटपद्रक को राजधानी बनाता है और वहां पर वांगड़ में किसकी, गुहिल वंश की स्थापना कर देता है। सामंत सिंह के द्वारा तराइन के द्वितीय युद्ध में वीरगति को प्राप्त किया जाता है। कुमार कुमार सिंह है या कुमार सिंह, कुमारपाल लिख दिया भाई, कोई बात नहीं, कुमार सिंह, कौन? कुमार सिंह।
बात करते हैं कुमार सिंह। कुमार सिंह किसके ऊपर? कुमार सिंह कीर्तिपाल को क्या कर देता है भाई? पराजित करके वापस चित्तौड़ पर अधिकार कर लेता है। अधिकार कर लेने के पश्चात यहाँ पर आगे इसके बाद जो शासक बनता है वो रावल जैत्र सिंह बनता है। इसका टाइम पीरियड जो माना जाता है बारह सौ तेरह से लेकर बारह सौ तिरपन तक माना जाता है प्यारे दोस्तों। और इस समय ये इस समय इसके समय ही क्या भूताला का युद्ध होता है। भूताला के युद्ध में किसको पराजित करता है? ये इल्तुतमिश को, दिल्ली के शासक को पराजित करता है। और दिल्ली के शासक को पराजित करने के पश्चात प्यारे दोस्तों यहाँ पर कहा जाता है कि इस युद्ध में इसका सेनापति कौन थे? बालक और मदन थे। कौन थे भाई? बालक और मदन थे। और इस समय ये नागदा को नष्ट कर दिया जाता है। नष्ट कर देने के पश्चात यहाँ पर जैत सिंह के द्वारा चित्तौड़गढ़ को अपनी राजधानी बनाया जाता है। यहाँ तक हमने बात की थी प्यारे दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही काफी। तो जुड़े रहिए D J sir classes के साथ और बने रहिए। एक एक कदम हम आपकी सफलता में कैसे जोड़ पाए हैं इसके लिए आप प्रतीक्षा करते रहिए, पढ़ते रहिए D J sir classes के ऑनलाइन यूट्यूब पर। और प्यारे दोस्तों आप अपने भविष्य के एक एक कदम को जोड़कर हमारे साथ चलोगे तो हम आपकी सफलता में एक बहुत अच्छा योगदान देने का काम करेंगे। लेकिन आपको थोड़ा सा काम कर दे प्यारे दोस्तों, थोड़ा सा काम क्या है, चैनल को जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों तक पहुंचाए जहां तक जिसको इसकी आवश्यकता है, ठीक है, जिसको इसकी आवश्यकता है वहां तक पहुंचाएं और इस ज्ञान से गौरवान्वित या लाभान्वित उनको भी करें जिसको इसकी आवश्यकता है। प्यारे दोस्तों शेयर करें वीडियो को, लाइक करें, कमेंट्स करें। जिसको कोई ना कोई प्रकार की परेशानी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट का बटन है, वहां पर जाकर आप क्या करें, कमेंट करें। किसी भी प्रकार की समस्या है हम आपकी समस्या का समाधान करने में आतुर रहेंगे। नमस्कार प्यारे दोस्तों, आज के लिए इतना ही काफी, बहुत बहुत धन्यवाद।